हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे patwar cut off 2021 after objection. Objection के बाद में patwar cut off है, ये क्या रहने वाली है, इसके बारे में हम इस वीडियो के अंदर बात करेंगे। दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को subscribe कर लें। चलिए स्टार्ट करते हैं हम patwar cut off 2021 after objection कितनी रहने वाली है। तो सबसे पहले हम बात करेंगे जनरल कैंडिडेट, ठीक है। तो जनरल कैंडिडेट की बात करेंगे तो जनरल कैंडिडेट है अगर उसके आफ्टर objection के, है ना, 205 प्लस थ्री यानी objection के बाद में उसके इतने नंबर बन रहे हैं, यानी 208 नंबर बन रहे हैं, तो उनका सिलेक्शन होने का चांस है, ठीक है। ये है मेल कैंडिडेट के लिए। आगे हम बात करते हैं फीमेल कैंडिडेट के लिए। जनरल में फीमेल कैंडिडेट के अगर एक सौ पचानवे प्लस थ्री इतने नंबर बन रहे हैं तो उनका सिलेक्शन होने का चांस है, ठीक है। ये जनरल के बारे में हमने बात की है। अब आगे हम बात करेंगे ई डब्ल्यू एस कैंडिडेट के बारे में। तो ई डब्ल्यू एस मेल की बात करें तो ई डब्ल्यू एस मेल के अगर एक सौ नब्बे माइनस पाँच इतने नंबर बन रहे हैं, यानी एक सौ पिचासी नंबर बन रहे हैं, तो उनका सिलेक्शन होने का चांस है, ठीक है। आगे हम बात करते हैं ई डब्ल्यू एस में फीमेल कैंडिडेट के। अगर ई डब्ल्यू एस में फीमेल कैंडिडेट के एक सौ अस्सी प्लस दो यानी बात करें अप्रॉक्सीमेटली एक सौ बयासी नंबर के आसपास बन रहे हैं तो उनका सिलेक्शन होने का चांस है, ठीक है। आगे हम बात करेंगे OBC candidate, OBC male candidate. अगर ओबीसी मेल कैंडिडेट के 203 प्लस थ्री है ना, यानी कि कितने हो गए 206, 206 नंबर के आसपास बढ़ रहे हैं तो उनका सिलेक्शन होने का चांस है, वो दौड़ के अंदर हैं। इसमें अगर बात करें ओबीसी फीमेल कैंडिडेट, अगर ओबीसी फीमेल कैंडिडेट की बात करें तो ओबीसी फीमेल कैंडिडेट के अगर एक सौ अट्ठानवे प्लस थ्री, एक सौ अट्ठानवे प्लस थ्री इतने नंबर बन रहे हैं तो उनका सिलेक्शन होने का चांस है, यानी वो दौड़ के अंदर हैं, ठीक है। ओबीसी की बात हो गई। अब नेक्स्ट हम बात करेंगे एमबीसी कैंडिडेट, ठीक है। एमबीसी मेल कैंडिडेट के बारे में बात करेंगे तो एमबीसी मेल कैंडिडेट के अगर एक सौ अट्ठानवे प्लस थ्री नंबर यानी दो सौ एक नंबर बन रहे हैं तो उनका सिलेक्शन होने का चांस है। आगे हम बात करें इसकी, इसी के अंदर एमबीसी के अंदर फीमेल कैंडिडेट की, तो फीमेल कैंडिडेट के एक सौ पचानवे नंबर के आसपास बन रहे हैं तो उनका सिलेक्शन होने का चांस है।
ठीक है, ये एमबीसी कैंडिडेट की हमने बात कर ली। आगे हम बात करेंगे इसके अंदर एससी की, SC male candidate. SC male candidate के अगर एक सौ पिचासी नंबर के आसपास बन रहे हैं तो वो दौड़ के अंदर हैं, उनका सिलेक्शन होने का चांस है। इसी में हम बात करें एससी फीमेल कैंडिडेट, तो अगर एससी फीमेल कैंडिडेट के एक सौ अठहत्तर प्लस थ्री यानी एक सौ इक्यासी नंबर के आसपास बन रहे हैं तो उनका सिलेक्शन होने का चांस है। ये बात कर रहे हैं हम आफ्टर objection के, ठीक है, आफ्टर objection, objection के बाद में कितनी कट ऑफ रह सकती है उसके बारे में हम बात कर रहे हैं। ठीक है, आगे हम बात करते हैं एसटी कैंडिडेट। तो सबसे पहले हम बात करेंगे एसटी मेल कैंडिडेट। अगर एसटी मेल कैंडिडेट के एक सौ सतहत्तर प्लस थ्री यानी एक सौ उन्यासी नंबर के आसपास किसी के नंबर बन रहे हैं तो उनका सिलेक्शन होने का चांस है। इसी के बाद बात करें एसटी फीमेल कैंडिडेट के अगर एक सौ अड़सठ प्लस थ्री यानी एक सौ इकहत्तर नंबर के आसपास उसके बन रहे हैं तो उनका सिलेक्शन होने का चांस है। ठीक है, ये एसटी के बारे में हमने बात कर ली। आगे हम बात करते हैं पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट के बारे में। ठीक है, तो पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट के अगर पीडब्ल्यू पीडब्ल्यूडी में अगर मेल कैंडिडेट की बात करें तो उसके अगर 140 प्लस थ्री यानी कितने हो गए, एक सौ तैंतालीस के आसपास नंबर बन रहे हैं तो उनका सिलेक्शन होने का चांसेस है। आगे हम बात करते हैं पीडब्ल्यूडी में फीमेल कैंडिडेट के अगर 130 माइनस थ्री यानी 127 नंबर के आसपास बन रहे हैं तो उनका सिलेक्शन होने का चांस है। ठीक है, ये पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट की हमने बात कर ली। इसके आगे जो कैटेगरी आती है वो आती है डिवोर्स। तो डिवोर्स कैंडिडेट की बात करें तो अगर डिवोर्स कैंडिडेट के अगर डिवोर्स कैंडिडेट के 120 प्लस थ्री तो कितने हो गए, 123 के नंबर के आसपास बढ़ रहे हैं तो उनके सिलेक्शन होने के चांसेस हैं। इसके आगे बात करते हैं नेक्स्ट कैटेगरी। तो जो अब लास्ट कैटेगरी की बात करेंगे तो लास्ट कैटेगरी है विडो। अगर कोई विडो कैंडिडेट है, है ना, और उसके 110 प्लस नंबर बन रहे हैं तो वो अपना सिलेक्शन मान सकते हैं, उनका सिलेक्शन होने के चांसेस हैं। तो दोस्तों ये थी पटवारी की एक्सपेक्टेड कट ऑफ। ठीक है, ये एक एक्सपेक्टेड कट ऑफ बताई जा रही है, इसके आसपास आपके नंबर रहने वाले हैं, आपका सिलेक्शन होने के चांसेस हैं। तो दोस्तों वीडियो पर वीडियो को लाइक कर दे और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को subscribe कर ले। धन्यवाद।